यहाँ पर मैंने 31 फंदे लिए हैं 30 फंदे इसके 10 के मल्टिपल से हैं प्लस एक फंदा एक्स्ट्रा हैं साइड में डिजाइन को एक्विल करने के लिए और नीचे से मैंने इसकी 2 रो उल्टे उल्टे फंदों साथ बुनकर निकाल ली है तो चलिए शुरू करते हैं देखते हैं यह डिजाइन कैसे बनेगा यह इसकी फंदों है और राइड साइड है यह दिखे यह इस्टिज ऐसे ही उतारेंगे और इस सारी रो को हम ऐसे ही सीधे सीधे पंदों के साथ बुनकर कम्प्लीट करेंगे करे लो बुनकरांँ जि तो साथ बुनकर वदाण गुनकरांद़ गय तोर रामिलियर्स प्यूरो कि जह इस तो शकते हाँ है कि कुमकhol करेंगे और बुनकरक चिके ले हैं प्याग ऑ्या यह दिखें फर्स्ट रो कम्प्लीट हो गई, सेकेंड रो है रॉंग साइल, इस सारी रो को हम उल्टे-उल्टे फंदों के साथ की दूनें गयो इस साथ की दूनें गयो इस सारी रोव को फिर से सीधे सीधे फंदों को साथ पुनेंगे फूर्थ रोव है रोव साइन इस रोव को हम सीधे सीधे फंदों के साथ पुनेंगे पहले हमने सेकेंड रोव को उल्टे फंदों के साथ पुना था अब फूर्थ रोव को हम सीधे फंदों के साथ पुनेंगे तो यह राइट साइड में उल्टे फंदे इसके आ जाएंगे नीचे से इसकी थ्री रोव सीधे फंदों के साथ होंगी यह देखिए फूर्थ रोव कंप्लीट हो गई देखिए इसकी फिफ्थ रोव है राइट साइड अब देखिए यह जो डिजाइन है इसकी फिफ्थ रोव से स्टार्ट होता है नीचे की फूर रोव तो हम ऐसे ही बुनेंगे इसकी सिंपल ही यह देखिए अब ऐसे ही उतारेंगे धागा आगे करते हुए जाली डालेंगे और एक फंदा सीधा बुनेंगे फिर से धागा आगे करेंगे और जाली डालेंगे एक फंदा सीधा बुनेंगे देखिए यहाँ पर हमने दो फंदे सीधे बुने हैं, जाली डालते हुए, दो जाली हमने यहां पर बनाई है, आगे दिखिए, पांच फंदे हम ऐसे धागाल पेट कर बुनेंगे, एक, दो बार धागाल पेटते हुए, पांच फंदे बुनेंगे, दो फंदे हो गए, धागा आगे, जाली डालेंगे, तीन धागा आगे, जाली डालेंगे, चार धागा आगे, जाली डालते हुए, पांच फंदे सीधा बुनेंगे, इसके बार फिर से पांच फंदे धागा घुमाके, एक, दो, तीन, चार, और पांच उसके बाद फिर से एक फंदा सीधा बुन लेंगे और ये एक हो गया इसी के साथ पांच फंदे जाले डालते हुए उने एक दो धागा आगे तीन धागा आगे चार धागा आगे पांच धागा पिछे रखेंगे और फिर से पांच फंदे दो बार धागा फिर से वैसे ही बुनेंगे धागा एक फंदा सीधा बुनेंगे धागा आगे करते हुए फिर से एक फंदा सीधा फिर से धागा आगे और जाली डालते हुए लास्ट वाला फंदा भी सीधा ही ये दिखिए हमारी फिफ्थ रो कम्प्लीट हो गई है सिक्स रो है रॉंग साइड फिर से इस रो को हम ये दिखिए सीधे पंदों के साथ इसको बुनेंगे ये दिखिए ऐसे उतारेंगे एक दो तीन और चार पंदे सीधे बुन लेंगे ये जाली वाले फंदे थे इनको भी उल्टी साइड में सीधा ही बुनेंगे धागा आगे करेंगे और ये 5 फंदे जो हमने दो बार धागल पेट के बनाए थे इनको ऐसे उतार लेंगे देखिए 5 फंदे हो गए इनको अभी हमने बुनना नहीं है ऐसे ही इस लाई पर रखेंगे और धागा पीछे लेकर जाएंगे और ये वाले सेंटर के जो हमने फंदे जाली डाल के बनाए थे इनको सीधा बनेंगे एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आट और नौ फंदे सीधे धागा आगे ये पांच फंदे ऐसे इस लाई पर ले लेंगे उतारके धागा पीछे लेकर जाएंगे और फिर से एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आट और नौ फंदे सीधे धागा आगे एक, दो, तीन, चार, पांच फंदे ऐसे ले लेंगे फिर से एक, दो, तीन, चार, सीधे पंदे, लास्ट वाला भी सीधा ही ये दिखे, सिक्स थ्रों कम्प्लीट हो गई है, ये दिखे, सेवन थ्रों है, राइट साइड, एसे उतारेंगे और एक, दो, तीन, चार पंदे सीधे बुनेंगे ये पांच फंदे इसी सिलाई पर ले लेंगे, इनको भुनना नहीं है अब हमने, फिर आगे एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, और नो फंदे सीधे बुन लेंगे पांच फंदे इस सिलाई पर लेकर आएंगे और आगे के फंदे फिर से सीधे बुनेंगे एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, और नौ, पांच फंदे इस सिलाई पर लेंगे फिर से एक, दो, तीन, चार फंदे सीधे बुन लेंगे लास्ट वाला भी सीधा ही ये दिखिए सैवन्थ रों कम्प्लीट हो गई एट रों है प्राउन साइड एसे उतारेंगे एक दो तीन चार पंदे उल्टे बनाएंगे अब दिखिए ये जो पांच पंदे हमारे हमने डबल धागा फोल्ट करके बनाए थे इनको एक सास और पांच पंदों का एक पंदा बनाएंगे फिर से एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ और नौ पंदे उल्टे पांच पंदे एक साथ लेंगे पांच का एक पंदा बना देंगे एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नौ पांच पंदों का एक पंदा एक दो तीन चार लास्ट वाला सी था ये दिखे एट्थ रो कंप्लीट हो गई और हमारा दिजाइन भी कंप्लीट हो गया है फिर से हम इसे फर्स्ट रो से लेके एक रो बार बार इसकी रिपीट करेंगे दिखे फिर से फर्स्ट रो से इसको स्टार करेंगे ये सारी रो हम ऐसे ही सीदे सीदे फंदों के साथ बुनेंगे रोंग साइल उल्टे फंदों के साथ यह बहुत ही easy design है friends इसकी 4 row तो ऐसे simple ही बनेंगी जो design है वो इसकी 4 row में उपर आएगा यह दिख्ये फिर से हमारा design first row से start हो गया है मैं थोड़ा सा और उपर आपको बना कर दिखाती हूँ मैंने इसे थोड़ा सा और उपर बना लिया है और यह बनकर कुछ इस तरह से यह दिखे दिक रहा है यह दिखे कितना प्यारा लगता है यह बनकर ऐसे ही बार बार हम इसकी एडर और पीट करते जाएंगे और हमारा डिजाइन दिखी ऐसे ही बनता जाएगा और इसे आप लेडिस कारडीगन में, बच्चों के स्वेटर में, लेडिस जैकेट में, किसी में भी डाले हैं सभी में, बहुत ही अच्छा लगेगा तो फ्रेंड, आप भी इसे बनाएए और अपने एक्सपेरियंस हमारे साथ शेयर कीजिए आपको हमारा वीडियो कैसा लगा और नीचे एक मेंट बोक्स पर लिख कर बताएए फ्रेंड अगर आपको मेरे वीडियो अच्छा लगा तो मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना मत भूलें तो मिलते हैं अगरे वीडियो में, थैंक्यू फ्रेंड